कपिल देव हैं। मुझे कर्ण का व्यक्तित्व बहुत प्रभावित करता है। कर्ण के व्यक्तित्व के कौन से गुण हैं जो आज युवाओं को सीखने चाहिए? कर्ण का व्यक्तित्व आकर्षक है, रोचक है, क्योंकि हमें दिखाई देता है कि ऊँची से ऊँची प्रतिभा भी शारीरिक और सामाजिक मान्यताओं के बोझ तले कैसे अपने आप को व्यर्थ कर सकती है। हम्म? ये सीखने वाली बात है। कर्ण में अनुशासन है, कर्ण में निष्ठा है, कर्ण विद्वान भी हैं, लेकिन कर्ण कुछ मान्यताओं को नहीं छोड़ पा रहे हैं। हम्म? सामाजिक मान्यता ये कि मुझे जब तक ऊँची जाति का कहकर संबोधित नहीं किया जाएगा तब तक मैं स्वयं को सम्मानित नहीं मानूँगा। कोई आवश्यकता नहीं थी ये धारणा रखने की। एक आग्रह है ये, एक जिद है, इसको छोड़ा जा सकता था। पर कर्ण ने कहा, देखो सब मुझे सूतपुत्र कह के बुलाते हैं, मुझे बहुत बुरा लगता है। क्यों बुरा लगता है? लोगों का मुँह है, लोग कुछ भी कह सकते हैं, क्यों बुरा लगता है? कर्ण को और बड़ा बुरा लगा कि स्वयंवर में गया, जीतने ही वाला था द्रौपदी को, द्रौपदी ने कह दिया बाकी सब ठीक है पर मैं तो क्षत्रिय से ही विवाह करूंगी, ये तो सूत है। और बुरा लग गया। क्यों बुरा लग गया? कोई लड़की, कोई स्त्री आपको आपकी तथाकथित जाति के नाम पर अगर खारिज करती है, ठुकराती है, तो लड़की आपके लायक ही नहीं है ना। लड़की हो, लड़का हो, मित्र हो, कोई हो, समाज हो, कोई अगर आपको आपका उपनाम देखकर, आपका जाति नाम देखकर सम्मान या असम्मान देता है तो अच्छा हुआ ना, आप जान गए कि वो व्यक्ति आपके जीवन में होना ही नहीं चाहिए था। पर कर्ण ने बुरा मान लिया, कर्ण को चोट लग गई। शास्त्रों में जो दोष कहे गए हैं उनमें एक बड़ा दोष आप जानते हैं क्या है? यही चोट खाना। हम्म? शोक एक दोष माना गया है, आहत हो जाना ये दोष है एक।
तो ये जो दोष है जिसमें आप संसार से चोटिल होने को बहुत तैयार रहते हो, जहाँ आप आत्मा बन के नहीं बल्कि एक एक असुरक्षित वल्नरेबल अहंकार होकर जीते हो, उसके नतीजे भयावह होते हैं। जिनको लोगों की बातों से बहुत फर्क पड़ता है उनका हश्र कर्ण जैसा होता है। कर्ण हंस भी तो सकते थे, हाँ ठीक है, तुम्हें मेरे मेरे धनुष की टंकार नहीं सुनाई दे रही, तुम्हें मेरी प्रत्यंचा का तनाव नहीं दिखाई दे रहा, तुम्हें बस ये दिखाई दे रहा है कि मैं एक साधारण घर में पला बढ़ा, तो तुम्हारा स्वागत मेरे बाण करेंगे? या बाणों को भी बोल दोगे कि अरे बाणों तुम तो सूतपुत्र के बाण हो तो तुम हमें नहीं चुभोगे। एक तरफ हम ये कह सकते हैं कि समाज ने कर्ण के साथ अन्याय किया, बिल्कुल ऐसा कह सकते हैं, पर ऐसा कहने से लाभ नहीं है, इसलिए मैं नहीं चाहता कि आप ऐसा कहें। समाज तो कुछ भी बोलेगा ना, लोगों पर आपका कितना बस चल सकता है, लोगों का काम है कहना। तो वेदांत कहता है वो बन जाओ जिसको फर्क ही नहीं पड़ता कि लोग क्या कह रहे हैं क्या कर रहे हैं, तुम अपना काम करो ना। कर्ण का जीवन एक अर्थ में बड़ी गुलामी का जीवन है। उनको लगातार इस बात से बहुत फर्क पड़ता रहा कि दूसरे उनको क्या कह रहे हैं, बहुत फर्क पड़ता रहा। जीवन भर वो अपने क्षत्रियत्व की तलाश में रहे। अब भगवत गीता तो ये बोलती है कि वर्ण तुम्हारे कर्म से निर्धारित होता है, है ना। कर्ण जब अपना कर्म जानते थे तो उन्हें कोई आवश्यकता नहीं थी कि लोगों की बातों का बुरा माने, और लोगों की बातों का बुरा मानने के फलस्वरूप देखो उन्हें गलत पक्ष का साथ भी देना पड़ा। युधिष्ठिर से ज्येष्ठ थे, राजा होते, अच्छे राजा होते, शायद युधिष्ठिर से बेहतर राजा होते, नहीं हो पाए। न होता कर्ण का साथ तो शायद इतनी लाशें भी नहीं गिरती, दुर्योधन की हिम्मत नहीं होती महाभारत करने की। जानते हो, असली युद्ध तो पितामह के शैया पर जाने के बाद शुरू हुआ है। आप अगर 18 दिनों का वृतांत पढ़ेंगे तो जब तक भीष्म नेतृत्व में थे तब तक तो युद्ध ठीक से हो ही नहीं पा रहा था। भीष्म अर्जुन आमने सामने आते थे तो उधर पितामह इधर परपोता ये दोनों एक दूसरे को स्नेह के फूल मारते थे बाणों की जगह। तभी तो बीच में एक दिन कृष्ण बहुत कुपित हो गए थे और पहिया उठाकर दौड़े थे कि अर्जुन तुम तो इनको मारने से रहे, मैं ही इनको मारे देता हूँ। उसकी वजह यही थी। और भीष्म ने कह दिया था कि मैं जब तक सेनापति हूँ तब तक कर्ण लड़ेंगे नहीं। तो कर्ण अपना बाहर बैठे हुए हैं और इधर से न भीष्म ठीक से लड़ रहे हैं और इधर से न अर्जुन ठीक से लड़ रहे हैं। और भीष्म का तो हम बहुत कुछ कह भी नहीं सकते क्योंकि उनकी उम्र बहुत ज़्यादा हो चुकी थी। उस उम्र में तो वो अधिकतम जो शौर्य प्रदर्शित कर सकते थे वो भी पता नहीं कितना होता। पर अर्जुन ममता के मारे और मोह और सम्मान के मारे अपना पूरा बल प्रदर्शित ही नहीं कर रहे थे पितामह को। हम्म? दुर्योधन को भीष्म का उतना नहीं भरोसा था। पहले ही अध्याय में दुर्योधन कहते हैं, एकदम जब शुरुआत होती है, जब अभी श्री कृष्ण ने कुछ बोला भी नहीं है, उससे पहले दुर्योधन बोल उठते हैं। क्या बोल रहे दुर्योधन? कि हम सबको मिलकर पितामह की रक्षा करनी चाहिए। तो क्या भरोसा है दुर्योधन को भीष्म पर? दुर्योधन को भरोसा था कर्ण का। कर्ण के भरोसे पर इतनी लाशें गिरवाई। और कर्ण क्यों टिके हैं दुर्योधन के साथ? क्योंकि अपमान का बदला लेना है। मान अपमान के फेर में जब हम पढ़ते हैं और हम समाज के जब बहुत ग्राहक हो जाते हैं, समाज के सामने हाथ जोड़कर खड़े हो जाते हैं कि हमें तो सम्मान दो ही दो, तो फिर हमारा कर्ण जैसा हाल होता है। हम्म? कर्ण में निस्संदेह बल, प्रतिभा, अनुशासन बहुत रहा होगा, क्योंकि अर्जुन ने जितनी शिक्षा पाई और जितना अनुकूल वातावरण पाया उतना तो कर्ण को मिला भी नहीं। अर्जुन राजपुत्र थे, बचपन से ही अर्जुन को बहुत अच्छे तरीके से शस्त्र शास्त्र सारी विद्या दी गई और पोषण, आहार, व्यायाम ये सब भी दिया गया होगा। कर्ण को तो वो सब मिल भी नहीं रहा था। उसके बावजूद कर्ण बड़े ज़बरदस्त योद्धा बन के निकले थे। ऐसी प्रतिभा बस एक ट्रेजेडी बनकर रह गई। कर्ण को कोई भी बस एक त्रासदी की तरह ही तो याद करता है ना, कुछ रखा नहीं है ट्रेजेडी बन जाने में। आ रही बात समझ में? एक ज़िंदगी है, क्यों चाहते हो कि देवदास की तरह याद रखे जाओ? अच्छा आदमी था, बेचारा मारा गया।
अच्छे आदमी हो तो खुलकर जियो ना, आनंद तुम्हारा अधिकार है। और जब आप देखते हैं कर्ण की ओर, तो वहाँ आपको आनंद नहीं दिखाई देता, वहाँ आपको अग्नि दिखाई देती है। अहंकार जल रहा है, छटपटा रहा है, बहुत दुख पा रहा है। और हम कह सकते हैं कि उस दुख का कारण सामाजिक कुप्रथाएं हैं। क्यों नहीं कुंती में इतना दम था कि कहती कि मेरा बच्चा है, कुछ कहता रहे समाज, मैं नहीं छोड़ूंगी इसको। हम दोष दे सकते हैं कुंती को, पर कुंती को दोष देने से कर्ण की व्यथा कम नहीं हो जाएगी। हुँ? तो सूर्य से कुंती को कर्ण मिले थे। अब कथा ने तो इसको ऐसा बना दिया कि सूर्यदेव आसमान से उतरे थे और वरदान में कुंती को पुत्र दे गए, पर हम जानते हैं कि बच्चे कैसे पैदा होते हैं। तो सामाजिक लाज का डर बहुत कुंती को, और कुंती तब तक ब्याहता भी नहीं थी और बच्चा हो गया तो उन्हें बड़ा उसमें अपमान लगा और लज्जा लगी, तो उन्होंने बहा दिया पानी में। ये सब होता रहता है। हम्म? हम में से कोई भी ऐसा नहीं है जो थोड़ा बहुत कर्ण जैसा ना हो। जहाँ कुंती है वहाँ कर्ण को होना पड़ेगा। कुंती माने एक ऐसा व्यक्ति जो समाज से बहुत डरता है, जो प्रेम भी खुलकर नहीं कर सकता। हम्म? जैसे आप में से बहुत लोग छुप छुप कर अभी ये लाइव स्ट्रीम देख रहे होंगे, तो जितने भी लोग अभी छुप छुप कर देख रहे हैं वो सब कुंती हैं, तो हम सूर्यदेव हैं। <laughs> मज़ा आ गया। क्या यार ठंडी हो गई। चलो कोई बात नहीं, ठीक ठीक बैठो। तो जब भी कोई कुंती होती है ना, तो वो फिर कर्ण की त्रासदी पैदा करती है। प्रेम अपना, संतान अपनी बहा दी। ये सब क्या चल रहा है आप देख नहीं रहे हो। प्रेम के प्रति, सत्य के प्रति असम्मान।
और जो लक्षण कुंती के हैं वही जैसे विरासत में कर्ण को मिल गए हैं। कुंती भी समाज से बहुत डरी और कर्ण भी समाज से बहुत डरे। आप कहें कर्ण डरे? हाँ बिल्कुल डरे। नहीं तो कोई आकर कह रहा है सूतपुत्र, तो कर्ण को कहना चाहिए था हाँ मैं हूँ सूतपुत्र, मैं हूँ सूतपुत्र। कर्ण का शरीर आप जानते हैं कैसा था? उनका एक नाम था वृषसेन नाम था शायद, थोड़ा खोजिएगा। तो शिवाजी सावंत का है मृत्युंजय, पढ़िएगा, मैंने भी अपनी जवानी में पढ़ा था, बड़ा अच्छा लगता है। तो नाम उनको ऐसे पड़ा था कि एक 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 सांड था, वो किसी को पकड़ में नहीं आ रहा था, तो तब ये बस जवान थे, किशोर थे कर्ण, और कर्ण जा करके उससे भिड़ गए थे और उसको काबू में ले आए थे। तो ऐसे ऐसे शरीर के और ऐसी आग के मालिक थे कर्ण। तो द्रौपदी का किस्सा हम जानते हैं, पर कर्ण का जो अपना प्रेम प्रसंग है उससे हम परिचित ही नहीं है, क्योंकि कर्ण की जो सूक्ष्म और कोमल बात है, उनके व्यक्तित्व का जो जो सुगंधित पक्ष है, वो हमें बताया नहीं जाता। वो सब भी आप पढ़िएगा। तो क्या आवश्यकता है, कोई कुछ बोले क्या करना है? आज भी हमारे सब बंधु हैं, भारत में जातिवाद तो खूब रहा है ना। मैं उनसे भी कहता हूँ कर्ण मत बनो। दुनिया कुछ बोलती रहे, दुनिया तुम्हें तुम्हारी जात से बुलाए, क्या फर्क पड़ता है। दुनिया को क्या थम्स अप नहीं, ठेंगा। क्या तुम्हारा जन्म है, क्या तुम्हारी जात है? कोई उसको लेके कुछ इशारा करे तो और जोर से घोषणा करो, हाँ मैं जन्म से फलानी जात का हूँ, लेकिन जानवर नहीं हूँ, स्वयं को जानता हूँ, इसलिए मैं अजात हूँ। कर्ण ये घोषणा कभी कर नहीं पाए। एक तरह से दुर्योधन ने इस बात का बेजा लाभ ही उठाया। उसने कहा ये आदमी है, ये स्वयं को लेकर के बड़े क्रोध में और बड़ी हीन भावना में है, लेकिन योद्धा ये प्रचंड है, तो इसको मैं अपनी ओर करे लेता हूँ।
एक छोटा सा राज्य है बहुत, जो अंग देश है ना, उसको आप नक्शे पे खोजिएगा, हम्म, वो आप बहुत एक छोटा सा राज्य पाओगे। ईसा पूर्व लगभग दसवीं शताब्दी में आप नक्शे पे खोजिएगा तो अंग देश कोई बड़ा सा है भी नहीं। उतना सा दे करके कर्ण को बिल्कुल अपना बना लिया दुर्योधन ने। ये हो जाता है। सब तरह के हम गलत निर्णय लेने लग जाते हैं जब हम हर्ट से ऑपरेट करते हैं। हर्ट आसानी से जीवन में मत आने दीजिए। Do not allow people to hurt you. Hurt अंदरूनी बात होती है। देखिए, दो बातें होती हैं, मैंने पहले भी बोला है, दर्द और दुख। दर्द और दुख। दुख माने हर्ट होता है। दर्द को आप पेन बोल लो या ब्रूज बोल लो या वुंड बोल लो, ये बाहरी होते हैं। शरीर पर कुछ हो जाए उस पर समाज का हक है, शरीर को कोई जाति दे दी उस पर समाज का हक है। हम्म? शरीर पर क्या हो गया है, खरोंच लग गई है या छिल गया है या हड्डी टूट गई है, wound, bruise, fracture, cut, pain, ये सब किससे ताल्लुक रखते हैं? शरीर से। अब इस पर तो हम क्या कर सकते हैं भाई, मैं आपके सामने बैठा हूँ, बैठे बैठे मेरी कुर्सी टूट जाए, पटाख से गिरूंगा, कुछ भी हो सकता है, टूट गई हड्डी। लेकिन हर्ट का संबंध भीतर से है, यहाँ छाती से, वहां नहीं लगना चाहिए। शरीर पे लग गया, छाती पे नहीं लगना चाहिए। जिसने समाज को, संयोग को, प्रकृति को ये अधिकार दे दिया कि वो उसकी छाती को आहत कर दे, वो आदमी फिर समाज का गुलाम हो जाता है। दुनिया को ये हक मत दीजिए कि वो आपको भीतर से चोट पहुंचा दे, ये हक बिल्कुल भी मत दीजिए, मत दीजिए। हाँ, बाहर बाहर आप तो हमारा बुरा कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, कोई डंडा मार गया, कोई पैसे छीन ले गया, किसी ने गाली दे दी, कर सकते हो, लेकिन तुम कुछ कर लो। हमें वो हो जाना है जो बाहरी प्रभावों से सर्वथा अस्पर्शित रहता है, इसी को आत्मा बोलते हैं। हम्म? कर्ण काश के आत्मा हो पाते, कर्ण काश भीतर अपनी उस निजता को खोज पाते जिस पर समाज के तानों का कोई असर नहीं पड़ता है। उन पर तानों का असर पड़ गया, पड़ गया। और जिंदगी में आपको कोई ढंग का काम करना हो ना, तो थोड़ा सा आपको समाज प्रूफ बनना पड़ेगा, इनवल्नरेबल। कुछ होना चाहिए अपने पास जो किसी की पकड़ में आए नहीं, जिसको कोई छू नहीं सकता, देख नहीं सकता, वो होना बहुत ज़रूरी है।
कर्ण को तो बात बात पर चोट लगती रही। इतनी चोट मत खाया करिए, ये अच्छी बात नहीं है। संवेदनशीलता का अर्थ ये नहीं है कि आत्मा पर चोट खा ली। संवेदनशीलता का अर्थ होता है कि बाहर जो दुख है उसका मुझे प्रतिपल ज्ञान है। खुद बार बार दुखी हो जाने को संवेदनशीलता या सेंसिटिविटी या कंपैशन नहीं बोलते। दूसरों का दुख जानना एक बात है और दूसरों के द्वारा स्वयं दुखी हो जाना बिल्कुल दूसरी बात है। आसमान से पत्थर बरस रहे हैं, है ना, आग लगी आकाश में, झरझर गिरे अंगार, बरस रहे हैं। अरे मेरे पे पत्थर बरस गया, अंगार बरस गया, मुझे बड़ी चोट लग गई, ये शोक है। और पत्थर बरस रहे हैं, लोग दुखी हैं, ये कंपैशन है। शोक तो दोष है। कर्ण बड़े शोकाकुल रहे, ये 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 गड़बड़ हो गई। हम्म? कृष्ण मिल जाते तो खेल पलट जाता। कैलाश वीर हैं। Sir, may we plan to shift our Bodhsthal to Kerala? Kerala has better atmosphere than NCR. विचार तो शायद अच्छा ही है, लेकिन करेगा कौन? हुँ? विचार तो बहुत सारे अच्छे अच्छे हैं। विचारों को जब कार्यान्वित करना होता, कार्यान्वित करना माने ये नहीं होता कि एक चीज़ चल रही थी वो भी ख़राब हो गई और जो दूसरी चीज़ शुरू करनी थी वो भी पूरी तरह शुरू नहीं हो पाई। बहुत ज़्यादा ये ज़िम्मेदारी की बात होती है। अभी हम जहाँ हैं और जिस स्थिति में हैं वहाँ बहुत कुछ ठीक नहीं है, ख़तरे भी हैं। आप में थोड़ी भी साधारण बुद्धि होगी तो आप समझ जाएंगे कि हमारे काम के लिए उपयुक्त जगह नहीं है, बिल्कुल ही नहीं है, पर्यावरण की दृष्टि से भी, अन्य दृष्टियों से भी। पर कौन करेगा?
असल में आप लोग नहीं समझते हो कि जब कोई सही काम होने लगता है तो उसको जो समाज का स्टेटस को है, जो इनर्शियल फोर्सेस हैं, जो चाहती हैं कि यथास्थिति बनी रहे, वो कितना ज़्यादा विरोध देती हैं। आज भी ये सत्र शुरू होना रहा होगा, सवा दस बोला गया था, शुरू हुआ है दस चालीस के आसपास। आपको क्या लगता है कि आ, हम मौज कर रहे थे इसलिए नहीं शुरू कर पाए? कल भी देर से शुरू हुआ था शायद। कल क्या था सत्र? हाँ, कल तो आईआईटी ही था। आपको क्या लगता है मैं मैं मौज कर रहा था, मैं इसलिए नहीं शुरू कर पाया? मैं आना चाहता हूँ, मैं समय पर पहुँचना चाहता हूँ, मेरी पूरी तैयारी रहती है। और उसी वक्त मुझे दिखाई दे कि बोधस्थल के साधारण काम भी नहीं हो रहे हैं तो मुझे रुकना पड़ता है और कराना पड़ता है। भाई यहाँ मिशन को आगे बढ़ाना तो बहुत दूर की बात है, जो डे टू डे रोज़मर्रा के काम होते हैं वो भी सुचारू रूप से चलते रहें, ये भी एक रोज़ का संघर्ष है, अ डेली स्ट्रगल। मैं फिर दोहरा रहा हूँ, आपका समाज सच्चाई के कामों का समर्थन नहीं करता है। यहाँ ऐसा नहीं है कि मुझे गाड़ी मिली हुई है और मैं गाड़ी में बैठकर आप तक आ जाऊँ। मैं गाड़ी को धक्का दे देकर आप तक आता हूँ। मैं गाड़ी के भीतर नहीं होता, मैं गाड़ी के बाहर होता हूँ, गाड़ी को धक्का मारता हुआ। और लगभग कल जिस वजह से देरी हुई थी वही वजह आज भी है। मैं सत्र में आता हूँ, बैठता हूँ, मुझे पाँच दस मिनट लगते हैं ओरिएंट होने में, क्योंकि मैं उससे पहले बहुत ही अलग तरीके के और बहुत ही साधारण बल्कि निम्न श्रेणी के कामों में उलझा होता हूँ, जिन कामों में मुझे उलझना नहीं चाहिए, मैं उन कामों में भी उलझा होता हूँ। आप कह रहे हो केरल बोधस्थल ले जाओगे, एक कुर्सी एक तार कैसे जाना है, एक फाइल वहाँ कैसे जानी है, किचन की कड़ाही भी वहाँ कैसे जानी है, ये भी मुझे ही देखना पड़ेगा। आपने तो कह दिया केरल ले जाओ, अभी रिकॉर्डिंग हो रही है तो यहाँ पर ट्राइपॉड भी कैसे आना है वो भी आधे घंटे में उलझा हूँ तब हुआ है। ट्राइपॉड समझते हैं जिस पे कैमरा रखा होता है।
सत्र में तो आपके मैं अब चलिए आप अपने यहाँ बताए, सत्र में आकर बैठ जाता हूँ, वहाँ नहीं समस्या आती क्योंकि वहाँ आपको मेरा बस इतना दिखाई देता है मामला, पेट से छाती से ऊपर ऊपर का, तो आपने अधिक से अधिक ये देख ली शर्ट। अब आईआईटी जब जाना है तो वहाँ पे तो वहाँ पे ट्राउज़र भी दिखाई देगी, और मैं क्या करूँ अगर मैं कुछ काम निपटा के पहुँचूँ और मेरे पास एक ट्राउज़र भी ना हो तो? ऐसा नहीं कि है नहीं, पर ऐन मौके पर गायब हो तो मैं कैसे आ जाऊँ? आप कह रहे हो केरल आ जाओ, और एमबीए करा है, मैं जानता हूँ, मैं प्रोसेसेस बना देता हूँ, पर मैं प्रोसेस बना दूँ और उसको अचानक कोई तोड़ दे, फॉलो करना बंद कर दे, तो मैं क्या करूँ? आप लोग पता नहीं कौन से मुगालतों में जीते हो, आपको क्या लग रहा है संस्था के बारे में। इसको दिन भर अपनी व्यक्तिगत ऊर्जा से चलाना पड़ता है, दिन भर, चाहे वो सुबह का वीडियो हो, चाहे सुबह टीवी पर जो आता है। मैं दो दिन बीमार पड़ जाऊं तो जो कुछ हो रहा है सब बंद हो जाएगा। और ये बड़ी समस्या की बात है। दुनिया में बड़े समर्थ, काबिल, धाकड़ लोग हैं, जानता हूं मैं उनको, मेरे बैच में भी थे, अन्यथा भी जानता हूं, आप जाइए। और मुझे एक तरह से ईर्ष्या होती है कि कोई बैंक की नौकरी है वो उनको खींच लेती है, कोई कुछ और होगा वो उनको खींच लेगा, वो जगह जगहों पे अपने काम कर रहे हैं, कोई IT industry में काम कर रहा है, कोई कहीं कर रहा है। दुनिया में ऐसा नहीं कि लोग नहीं हैं, पर उन सब लोगों के चुनाव यही होते हैं कि उन्हें जा कर के कहीं, और उनके भी क्या चुनाव होते हैं, उनके भी पति पत्नी हैं, माँ बाप हैं, तो वो अपना हिसाब किताब वैसे देखते हैं। आज ही मैंने लिख करके भेजा है कि प्रदीप जी को किसी के बारे में कि बड़ी माँ का मैं लाडला बेटा हूँ। बड़ी माँ समझते हैं ना, हम्म, मम्मी देवी, प्रकृति, बिल्कुल चुन चुन कर उन्होंने मुझ पर तोहफे निछावर करे हैं, जो आप लोग सीख नहीं पाते हैं ना सत्रों से, उसकी एक बड़ी वजह यह है कि आप आप संस्था के संघर्ष का सम्मान नहीं कर रहे हैं। आपको पता नहीं क्या लग रहा है। आप सोच रहे हो कि यहाँ तो आराम वगैरह की शायद ज़िंदगी है या क्या है मालूम नहीं। मैं आपसे कह रहा हूँ, आप जितना अनुमान लगा सकते हो, आप अधिक से अधिक जितनी ज़्यादा कल्पना कर सकते हो, उससे ज़्यादा संघर्ष है। इतना है कि आपको बताया जाए तो आप कहेंगे नहीं इतना थोड़ी हो सकता है, इतना थोड़ी हो सकता है, ये तो एग्जैजरेशन हो रहा है। इतना है कि आपको बताया जाए तो आपको ऐसा लगेगा। क्यों है इतना? क्योंकि ये जो काम करा जा रहा है ये सोशली सैंक्शनड नहीं है। Socially, politically, morally, economically, religiously जितनी ये ताकतें हैं सब की सब चाहती हैं कि ये काम ना हो, क्योंकि ये काम हो गया तो ये जो पूरी व्यवस्था चल रही है, चाहे आर्थिक, राजनैतिक, धार्मिक, नैतिक, जैसी भी व्यवस्था चल रही है, इस पूरी व्यवस्था को ही बदलना पड़ेगा। तो व्यवस्था के न्यस्त स्वार्थ इस काम को आगे नहीं बढ़ना देना चाहते। और मरीज को मारने के लिए यही नहीं ज़रूरी होता है कि खंजर उसके गाड़ दो या गोली मारो। जहां सर्जरी हो रही हो वहां की लाइट काट दो, वो मर जाएगा। मतलब समझ रहे हैं ना, सर्जन कितना भी अच्छा हो, बिजली तो समाज से ही लेगा या अपना वो लगाए पावर प्लांट। आपका समाज मुझ तक बिजली ही नहीं आने देता। और हत्या का उस पर फिर दोष भी नहीं लगता, क्योंकि उसने खुद थोड़ी मारा किसी को। किसी को जाके गोली मारो तो कहोगे कि इसका मर्डर हुआ है, पर गोली तो मारी नहीं, बस बिजली काट दी, मरीज मर गया। जो सबसे दुनिया का मुश्किल काम हो सकता है वो यहाँ करा जा रहा है। बस इतनी सी बात है कि जो दुनिया का सबसे मुश्किल काम है वही दुनिया का सबसे ज़रूरी काम भी है, तो छोड़ नहीं सकते। जल्दी से सुझाव मत दे दिया करिए, ये कर लो वो कर लो। आप जो भी सुझाव दे रहे हो बाहर से दे रहे हो, हम तो भीतर बैठे हैं, शायद हमारे पास और बेहतर भी सुझाव होंगे, उन पर अमल करा जा सकता तो हमने कर लिया होता।
आप तक ये रिकॉर्डिंग्स आती हैं ना एपीसी नाम से, एपी सर्किल नाम से, रोज़ दो चार घटनाएँ घट रही होती हैं बोधस्थल में, और मैं बोलता हूँ कि इसकी रिकॉर्डिंग करके क्यों नहीं डालते हो एपीसी में? ये असली एपीसी है, लोगों को पता चलने दो ना कि वास्तव में आचार्य जी के साथ हो क्या रहा है, इसकी डालो। तुम तो बहुत मैनिक्योर्ड वर्जन डालते हो, अच्छी अच्छी बातें, आचार्य जी खरगोश के साथ खेल रहे हैं, एपीसी डल गया, आचार्य जी छोटे बच्चे के साथ है, एपीसी डल गया, और आचार्य जी के साथ जो रोज़ हिंसा हो रही है दिन भर, उसका क्यों नहीं डालते हो? वो नहीं डालते क्योंकि सेल्फ पिटी तो कर्ण वाली ही बात हो जाएगी ना कि हमारे साथ तो बहुत बुरा हो रहा है, बहुत बुरा हो रहा है। हो हमारे साथ भी वही रहा है जो कर्ण के साथ हुआ था। एक अर्थ में हम भी किसी अस्तित्वगत कुंती की नाजायज़ औलाद ही हैं, बस हम में और कर्ण में अंतर यह है कि कर्ण ने कृष्ण को पकड़ा नहीं और हम कृष्ण को छोड़ नहीं रहे हैं, वरना आपका समाज कर तो हमारे साथ भी बिल्कुल कर्ण वाला ही काम रहा है।